aro mains का टेस्ट नंबर सेकंड करेंगे हम लोग। अगर आप aro mains का हमारा पेड ग्रुप ज्वाइन करना चाहते हैं तो गिवन नंबर्स पर कॉल कर सकते हैं। वहाँ पर कन्वेंशनल हिंदी और ऐसे राइटिंग की पूरी प्रैक्टिस करवाई जा रही है। इसमें आपके पाँच टॉपिक से तीस प्रश्न होते हैं, साठ अंकों का ये होता है। आप इसको खुद से अटेम्प्ट कर सकते हैं। पहले आप पाँच टॉपिक को पढ़िए और फिर पूरा टेस्ट दीजिए। आप बताइए कि आपके सत्ताईस अट्ठाईस कितने सही हो रहे हैं। अगर आपके सत्ताईस अट्ठाईस सही हो रहे हैं तो मतलब आपकी तैयारी अच्छी है। अगर आप बाईस तक तेईस तक पहुंच रहे हैं तो मतलब आपको पढ़ने की ज़रूरत है, क्योंकि क्वेश्चन इतने ही ट्रिकी आपको देखने को मिलेंगे। पहला हमारा सवाल है कि निम्नलिखित में से तत्सम शब्द कौन सा है। तो तत्सम शब्द पहचानना हो या फिर तद्भव आपको पहचानना हो तो आप तीनों बाकी छांट सकते हैं तो आपको मिल जाएगा। जैसे मूंग यहाँ पर आपका तद्भव शब्द है, गलत। मांग यहाँ पर आपका तद्भव शब्द है, मीत यहाँ पर आपका तद्भव शब्द है जिसका तत्सम बनता है मित्र। तो यहाँ पर मिष्टान्न हो जाएगा और मिष्टान्न ही होता है जिन लोगों ने मिष्ठान अभी तक पढ़ा है, ठीक है, इस तरीके से आपने पढ़ा होगा तो ये गलत वर्तनी है, मिष्टान्न ही होता है। हमारा पहला आंसर हो जाएगा डी। उसके बाद है कि मैल का तत्सम रूप कौन सा है, तो मैल का आपका तत्सम रूप बनता है मल, ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर सही है। तद्भव रूप यहाँ पर पहचानना है। तद्भव रूप आपने अगर बहुत ध्यान से बुक में पढ़ें तो ही आप इसको कर पाएंगे, क्योंकि आप देखेंगे कि यहाँ पर मो, मोती का तत्सम दिया हुआ है मौक्तिक, और मेघ जो है ये अपने आप में तत्सम है। कुछ लोगों को लग सकता है यहाँ पर घा लगा होने के कारण तद्भव नहीं, मेघ का तद्भव हो जाएगा मेह। तो यहाँ पर हमारा एक ही बच रहा है तद्भव जिसका तत्सम मरकटी है, यानी कि मकड़ी, इसका आपका तत्सम होता है मरकटी। तो हमारा यहाँ पर आंसर हो जाएगा ए। उसके बाद तत्सम शब्द पहचानना है यहाँ पर, तो तत्सम शब्द यहाँ पर हो जाएगा आपका मोटन, ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, क्योंकि पहली वाले की तो वर्तनी गलत है। उसके बाद लूट का हो जाता है निर्लुंठन या फिर आ, लुट हो जाता है, लेकिन लूट नहीं होता है, लूट तद्भव है। आ, लूट का वैसे संस्कृत इक्विवेलेंट निर्लुंठन होता है, और पूजा का पुजारी नहीं होता है, पूजाकारी होता है, पूजाकारी तत्सम होता है इसका। संज्ञान का आपका तद्भव रूप क्या होगा, संज्ञान का तद्भव रूप हो जाएगा सयाना, ऑप्शन नंबर सी। अब आप दाईं तरफ फोकस करें, यहाँ पर हमको बताना है कि 80 शब्द उपकरण की लागत अस्सी हज़ार रुपये आंकी गई, वाक्य में किस प्रकार का विशेषण है इसमें हमको फाइंड करना है। तो यहाँ पर 80 है, 80 एक संख्यावाचक विशेषण है, किस प्रकार की संख्या है, एक निश्चित संख्या है, तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। ये आसान सा था, इसमें हमको बताना है जिसमें गुणवाचक विशेषण का प्रयोग किया गया है वो बताना है। तो गुणवाचक विशेषण का प्रयोग किसमें दिख रहा है, ईर्ष्या करना मनुष्य का स्वभाव है, तो इसमें कोई जो है गुणवाचक विशेषण नहीं है। मामला छः माह से लंबित है, तो इसमें जो है आपका कोई गुणवाचक विशेषण नहीं है, संख्यावाचक है इसमें, ठीक है। उसके बाद है कि सावन में नदियां उफनती हैं, इसमें कोई विशेषण नहीं है। निर्माण कार्य में महीन बालू का प्रयोग होता है, तो महीन बालू, महीन क्या है, गुणवाचक विशेषण है, तो हमारा आंसर हो जाएगा इसमें ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा इसमें। बलवान मनुष्य प्राय दयालु होता है, दयालु की वर्तनी यहाँ पर सही कर लेंगे। तो बलवान मनुष्य प्राय दयालु होता है, इसमें बताइए कि मनुष्य क्या है, तो मनुष्य इस वाक्य में विशेष है, जिसकी विशेषता कौन बता रहा है, ये बलवान बलवान यहाँ पर विशेषण है। धातु से कौन सा तत्सम बनता है? धातु से बनता है धात्विक, जैसे पशु से बनता है पार्श्विक। प्रमुख का सही विलोम शब्द क्या है? तो प्रमुख का सही विलोम शब्द हो जाएगा गौण, ऑप्शन नंबर ए। भ्रकुटी का सही विलोम शब्द क्या होगा? भ्रकुटी का सही विलोम शब्द है त्रिकुटी, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर सही है, ठीक है। तो ये कुछ ऐसे शब्द हैं जो आपको जनरली नहीं पता लगते हैं, वो यहाँ पर मैं लाया हूँ, बाकी तो आप सब पढ़ते ही रहते हैं। तो यही इस टेस्ट का पर्पस है कि उन शब्दों को या फिर उन चीज़ों को सामने लाना जो जनरली नहीं दिखती हैं। ह्रासन का विलोम शब्द क्या हो जाएगा? ह्रासन का मतलब होता है हानि होना, ठीक है, नुकसान होना और अवनति होना एक तरीके से, तो इसका विलोम शब्द बनेगा उत्कर्ष, यानी कि उन्नति होना, ठीक है। उसके बाद है कि विलोम शब्दों के युग्म की दृष्टि से कौन सा युग्म गलत है आपको यहाँ पर फाइंड करना है। तो इसमें हमको बताना गलत युग्म कौन सा है। उपादेय का मतलब होता है उपयोगी जो होता है, ठीक है, हमारे काम आता है, लाभदायक होता है एक तरीके से, और हानिकारक हो जाता है इसका विलोम। तो युग्म हो गया आपका सही, ठीक है, पहला करेक्ट। उसके बाद है कि उद्वेग और संयम, ठीक है, ये भी करेक्ट है। उदार और कृपण, यानी कि जो देता है उदार है दिल से, और कृपण यानी जो कंजूस है, ये तीनों युग्म सही है। तो एक ऑब्वियसली आखिरी वाला ही हमारा सही हो जाएगा। क्षुद्र और रंग एक दूसरे के पर्यायवाची ज़्यादा है, समानार्थी ज़्यादा है, विलोम नहीं है। ऑप्शन नंबर डी सही है। अब फिर से बताना है कौन सा युग्म गलत है, तो इसमें आप देखेंगे खंडन मंडन सही है, उसके बाद गुमसुम बातूनी सही है, गूढ़ और सरल सही है, और लेकिन ये झीण और छीण एक दूसरे के समानार्थी की तरफ ज़्यादा है, विलोम नहीं है ये, तो हमारा आंसर हो जाएगा इसमें भी डी। उसके बाद वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध शब्द कौन सा है, तो वर्तनी की दृष्टि से यहाँ पर शुद्ध शब्द है आपका क्लेश, ऑप्शन नंबर बी। उसके बाद है कि शुद्ध वर्तनी का चयन करना है सोलहवें में, पहला वाला गलत हो जाएगा वर्तनी, अमावस्या होता है, यहाँ पर सा लगा हुआ है, ये नहीं होगा। प्राचीनतम में ये हलंत नहीं आएगा, और वामपंथी में ये ये नहीं आएगा, तो ये तीनों गलत हो गए। आंसर हो जाएगा इसमें सी, प्रतीत सही है। वर्तनी की दृष्टि से कौन सा अशुद्ध है ये बताना है, तो भर्त्सना ये सही लिखा हुआ है, शाप भी सही लिखा हुआ है, उदात्त भी सही लिखा हुआ है, लेकिन निष्कपट इस तरीके से नहीं लिखते हैं, निष्कपट लिखेंगे हम इस तरीके से, निष्कपट ये सही होगा, ये वाला हो जाएगा रॉन्ग, और ये हमारे क्वेश्चन का आंसर हो गया। अब इसमें हमको बताना है अशुद्ध वाक्य कौन सा है, तो शुद्ध वाले अलग कर लेते हैं पहले। मैं तुम्हें अच्छी तरीके से जानता हूँ, ये सही। साहब ने सभी नौकरों को छुट्टी दे दी, ये भी सही। मोती एक महंगा पत्थर है, ये भी सही, ठीक है। लेकिन उसकी आंखें, उसकी तालाब जैसी आंखों ने मन मोह लिया, तो इसमें विशेषण की गलती है। जब भी हम किसी की तुलना देते हैं या फिर संज्ञा देते हैं तो उपयुक्त होनी चाहिए। जैसे हमेशा किसी की आंखों की आपको तारीफ करनी है तो उसको झील जैसा बताया जाता है, ना कि तालाब जैसा। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर सही है, झील होगा तालाब नहीं। आंसर हमारा हो जाएगा इसमें ऑप्शन नंबर ए।
इस वाक्य में अशुद्ध वाक्य चुनना है, पहला सही छांट लेते हैं, दयालु की वर्तनी बस यहाँ पर सही कर लेंगे। ये टाइपिंग मिस्टेक बार बार हो जाती है। ये दयालु यहाँ पर ये अगर हम सही कर लें तो ये सही है, ठीक है। हमारा यहाँ सालों से आना जाना ये भी सही है, और आदर्श छात्र का जीवन सरल नहीं होता ये भी सही है। आ, उसके देहांत पर पूरे मोहल्ले ने शोक किया, ये गलत है, शोक प्रकट किया होता है, ठीक है, शोक किया नहीं होगा, शोक प्रकट किया। जो नियम के अनुकूल ना हो उसे क्या कहेंगे? कुछ लोग सोचेंगे अवैध, नहीं, जो विधि के अनुकूल ना हो वो होता है अवैध, जो नियम के अनुकूल ना हो वो होगा अनियमित। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर सही है। सी जिन्होंने सोचा या लगाया है उनका गलत है। जिसे छुआ ना गया हो उसे क्या बोलेंगे? उसे हम बोलेंगे अछूता, ऑप्शन नंबर बी। उसके बाद है कि गोद में सोने वाली स्त्री के लिए एक शब्द क्या होगा? वो हो जाएगा अंकशायनी। अंकशायनी, शयन यानी सोना और अंक मतलब गोद, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर सही है। उसके बाद है हमारा आ, कि किसी मत या प्रस्ताव पर किया गया समर्थन, इस गद्यांश के लिए एक शब्द क्या, सॉरी इस वाक्यांश के लिए एक शब्द क्या होगा? इसको बोलते हैं अनुमोदन, ऑप्शन नंबर डी। उसके बाद है कि वाक्यांश और उनके प्रयुक्त शब्दों की दृष्टि से कौन सा युग्म गलत है आपको बताना है, तो गलत, या आप अंडरलाइन कर लिया करिए पेपर में भी, क्योंकि हम कभी गलत देख नहीं पाते हैं, हमारी आंखों से मिस हो जाता है, फिर हम गलत लगा देते हैं। तो इसमें है कहा गया तो ये कथित सही है, ठीक है। उसके बाद है नज़दीक आने वाला अभिगामी, ये भी सही है। परिभाषा देना जिसका संभव ना हो अपरिभाषित, ये भी सही है। एक एक अक्षर, तो ये अक्षरा दिया हुआ जो कि गलत है, यहाँ पर हो जाएगा अक्षर अक्षर, ये होता है, ठीक है, ये सही है एक एक अक्षर के लिए। आरबीआई की वेबसाइट पर भी ये शब्द यूज़ किया गया है। कौन सा एक आपका तत्सम शब्द है बताना है यहाँ पर, ठीक है। तो पहले तद्भव वाले छांट लेते हैं। यहाँ पर दास दिया हुआ है गलत है, ये आपका तद्भव में आता है। फांसी जो है ये आपका तद्भव में आता है। पाशिका होता है इसका तत्सम। कुंजी का कुंचिका होता है जो कि ऊपर दिया हुआ है ऑप्शन नंबर ए में, तो हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। ये तत्सम है, बाकी सारे आपके तद्भव शब्द हो रहे हैं। दिन से बना हुआ विशेषण पहचानना है, तो ये दुआ ये नहीं होगा बिल्कुल, ठीक है। दीवा ये भी नहीं होगा क्योंकि दीवा और दिन एक दूसरे के पर्यायवाची हैं। दिवस भी नहीं होगा, ये भी पर्यायवाची है। दैनिक हो जाएगा आपका विशेषण। अशुद्ध वाक्य का चयन करना है, शुद्ध वाले छांट लेते हैं, समय बदल रहा है सही। आप वापस कब लौटेंगे ये सही है, आप कब वापस लौटेंगे ये भी सही है। भारतीय दर्शन गूढ़ है ये भी सही है। क्या तुम्हें मुझ पर विश्वास नहीं है, यहाँ पर मेरे पर लिखा हुआ है, सर्वनाम की अशुद्धि है, बी वाला हमारा सही आंसर हो गया। उसके बाद है कि विशेषण पहचानना है यहाँ पर, तो यहाँ पर जो विशेषण नहीं है उसको अलग कर लेते हैं। विषु संज्ञा है और अग्नि भी संज्ञा है, आनंदी भी संज्ञा है। आग्नेय जो है ये अग्नि से बना हुआ विशेषण है। उसके बाद विशेष पहचानना है यहाँ पर, तो विशेष मतलब क्या है कि जिसकी विशेषता बताई जा सकती है। तो इसको आप इस तरीके से आप क्रैक करें। आप किसी भी शब्द में विशेषण लगा कर देखें, लगेगा कि नहीं? तो कुल में क्या आप विशेषण लगा सकते हैं? बिल्कुल लगा सकते हैं। अच्छा कुल तो यहाँ पर हम लगा सकते हैं तो ये आपका संज्ञा का शब्द हो गया या फिर आपका विशेष्य हो गया। ऑप्शन नंबर ए सिंपल। बाकी सारे विशेषण हैं कुलप, कुल्टा और निराश। उसके बाद अब जैसे हम इनसे जो है इनका विशेष भी बना सकते हैं, जैसे निराश से हम लोग बना सकते हैं नैराश्य, ये आपका विशेष्य हो गया। उसके बाद मेधावी किस मूल शब्द से बना है? तो मेधावी बना है मेधा से, ऑप्शन नंबर बी।